अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एकदम restaurant style paneer butter masala बनाने की रेसिपी। बस स्टेप बाय स्टेप इस रेसिपी को फॉलो कर लीजिएगा, आपको लगेगा ही नहीं कि ये Paneer Butter Masala आपने घर पर बनाया है, एकदम रेस्टोरेंट जैसा बनकर तैयार होगा। Paneer Butter Masala बनाने के लिए एक पैन में चार चम्मच तेल गरम करके एक चम्मच भर के इसमें बटर डाल देंगे। अब एक टीस्पून सफ़ेद ज़ीरा, दो तीन लौंग, दो तीन छोटी इलायची, एक इंच का दालचीनी का टुकड़ा और दो तेज़पत्ते इसमें डाल देंगे और हल्का सा इनको क्रैकल कर लेंगे, जिससे कि इनकी खुशबू तेल में रिलीज़ हो जाएगी। अब आधा कप के करीब बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे, फाइन चॉप करके डालेंगे प्याज और प्याज को सॉफ्ट हो जाने तक फ्राई कर लेंगे। और जब प्याज सॉफ्ट हो जाएगी, हल्की से पिंकिश होने लगेगी, एक टीस्पून इसमें अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। थोड़ा सा अदरक लहसुन भी भून लेंगे और डेढ़ से दो मिनट के बाद जब अदरक लहसुन भुन जाएगा, इसमें वन थर्ड टी स्पून हल्दी, एक टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, एक टीस्पून कश्मीरी लाल मिर्च, एक टीस्पून भर के धनिया का पाउडर और एक टीस्पून नमक डाल देंगे। नमक मिर्च टेस्ट के हिसाब से आप रख लीजिएगा। ये मसाले डालकर भी भून लेते हैं इसको, तब तक भून लेंगे जब तक तेल सरफेस पर नहीं आ जाता है। अब दो मीडियम साइज़ के टमाटरों को मिक्सी में पीस कर इसमें डाल देंगे। पीसते टाइम मैंने पानी नहीं डाला था। अब इसको फिर से भून लेते हैं जब तक तेल फिर से सरफेस पर नहीं आ जाता है। जब तक मसाला भून रहा है, हमें यहाँ पर पनीर को फ्राई कर लेना है। तो एक पैन ले लेंगे और इसमें एक टीस्पून डाल देंगे तेल और एक टीस्पून बटर डाल देंगे। अब दो चुटकी हल्दी, दो चुटकी नमक और दो चुटकी लाल मिर्च का पाउडर इसमें डाल देंगे और साथ में 200 ग्राम के करीब इसमें पनीर डाल देंगे। पनीर को मैंने पतला और लंबा पीसेस में काट लिया है, मतलब छोटे छोटे क्यूब्स में इसको काट लीजिएगा, जिस हिसाब से आप रखना चाहें उस तरह का शेप रख लीजिएगा। और बिल्कुल धीमी आंच पर इसको फ्राई करेंगे, आंच को तेज़ मत कीजिएगा वरना जो मसाले डाले हैं वो जल सकते हैं। और जब पनीर थोड़ा सा भुन जाएगा, इसमें बारीक कटी हुई अदरक और बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। तकरीबन एक एक टीस्पून दोनों ही चीज़ें डाली है मैंने। और 30-40 सेकंड के लिए इसको और फ्राई करेंगे और गैस ऑफ कर देंगे, इसको साइड में रख देते हैं। इधर यहाँ पर हमारा मसाला भी खूब अच्छे से भुन चुका है, तेल सरफेस पर आने लगा है। अब इसमें वन बाय फोर कप यानी कि चार से पाँच चम्मच दही डाल देंगे और दही डालकर भी इसको थोड़ा सा भून लेंगे जब तक दोबारा से तेल सरफेस पर नहीं आ जाता है। अब इसमें काजू का पेस्ट डाल देंगे। दस से बारह काजू को थोड़ा सा पानी डालकर मैंने मिक्सी में पीस लिया था, तो ये पेस्ट भी हम इसमें डाल देते हैं और फिर से भून लेंगे जब तक तेल ऊज़ आउट नहीं होने लगता है। और अब हमने जो पनीर फ्राई किया है वो पनीर हमें इसमें डाल देना है और मिक्स कर देना है इसको। और अब हम इसमें डालेंगे फ्रेश क्रीम या फिर दूध की मलाई दो टेबल स्पून के करीब। ये ऑप्शनल है, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट इन्हेंस हो जाएगा, लेकिन आप चाहें तो स्किप भी कर सकते हैं। और साथ में आधा टीस्पून गरम मसाला और एक टीस्पून डालेंगे कसूरी मेथी। एक चौथाई चम्मच इसमें चीनी डालेंगे, बहुत थोड़ी सी डालेंगे, लेकिन अगर आपको नहीं पसंद तो स्किप भी कर सकते हैं, लेकिन डालेंगे तो टेस्ट अच्छा आता है। सारे जो फ्लेवर्स होते हैं ना वो बैलेंस हो जाते हैं इसमें। अब इसमें आधा कप के करीब मैंने पानी डाल दिया है। आ, काजू वाला जार मैंने मिक्सी का खंगाल लिया था, जिसकी वजह से पानी का कलर आपको थोड़ा सा वाइट लग रहा होगा। अब इसको ढककर पका लेंगे तकरीबन आठ से दस मिनट के लिए बिल्कुल धीमी आंच पर। तो तकरीबन मैंने यहाँ पर आठ मिनट के लिए एकदम लो फ्लेम पर इसको पकाया है और यहाँ पर हमारा बहुत ही टेस्टी Paneer Butter Masala बनकर तैयार है।
एकदम रिच ग्रेवी के साथ एकदम Restaurant Style हमारा Paneer Butter Masala बनकर तैयार होता है। आप इसको बनाएंगे ना तभी जान सकते हैं कि ये कितना टेस्टी बनता है। इनफैक्ट जो आपने Paneer Butter Masala रेस्टोरेंट्स वगैरह में खाया होगा ना, ये उससे भी कहीं ज़्यादा टेस्टी है। थोड़े से हरे धनिया के पत्ते मैंने इसमें लास्ट में गार्निश कर दिए थे और अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो आपने देखा कितनी आसानी से इस ज़बरदस्त सा एकदम Restaurant Style हमारा Paneer Butter Masala बनकर तैयार है। बनाकर देखें और मुझको बताएं कैसा बना आपका Paneer Butter Masala, क्योंकि मुझे पूरी उम्मीद है ये बहुत टेस्टी बनने वाला है। और अगर आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। चैनल पर पहली बार आए तो प्लीज़ बिना सब्सक्राइब के मत जाइएगा। Thanks for watching the video. अल्लाह हाफिज़।